JEE Main 2016 का मैंने TRIGONOMETRICAL FUNCTION का क्वेश्चन लिया है। Small m and capital M जो है वो मिनिमम एंड मैक्सिमम वैल्यू है फंक्शन की। फंक्शन की वैल्यू दी है four plus one by two sine square two x minus two cos two power four x, जहां पे एक्स बिलोंग कर रही है रियल को, हमें फाइंड आउट करनी है capital M minus small m. सबसे पहले मैंने फंक्शन की वैल्यू को लिखा। हमें ध्यान रखना है कि साइन टू एक्स की जो वैल्यू है वो two sine x into cos x होता है। फॉर्मूला को इंप्लीमेंट किया गिवन क्वेश्चन पे। कॉस एक्स के टर्म में हमारे पास जो फंक्शन आ गई वो आ गई four plus two cos square x minus four cos two power four x. Cos x की वैल्यू को एम लिया एंड माइनस फोर को बाहर निकाला तो एम के टर्म्स में हमारा एक्सप्रेशन आ गया minus four times of m to power four minus m square by two minus one. इसके बाद हम लोग कंप्लीट होल स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे। एम स्क्वायर की जो कॉफिशिएंट है वो माइनस वन बाई टू है। एम स्क्वायर की जो कॉफिशिएंट है माइनस वन बाई टू, उसके होल, उसके स्क्वायर को ऐड करेंगे एंड सब्ट्रैक्ट करेंगे। सो फाइनली स्टार्टिंग के जो थ्री मेंबर्स है m to power four minus m square by two and one plus four का होल स्क्वायर हमें दे देगा m square minus one by four का होल स्क्वायर। तो फाइनली हमारे पास आ जाएगी expression minus four times of m square minus one by four का whole square minus seventeen by sixteen. हमें ध्यान रखना है कि जो कॉस एक्स की वैल्यू है वो माइनस वन से वन के बीच पे लाई करती है, तो जो कॉस स्क्वायर एक्स की जो वैल्यू होगी वो जीरो से वन के बीच पे लाई करेगी। Similarly cos x, cos x square x minus one by four find out करने के लिए minus one by four subtract करेंगे both side. Cos x square x minus one by four का होल स्क्वायर जो होगा वो जीरो से नाइन बाई सिक्सटीन के बीच में लाई करेगा। Again cos square x minus one by four के होल स्क्वायर को सब्ट्रैक्ट कर देंगे सेवनटीन बाई सिक्सटीन से, both side seventeen by sixteen subtract करेंगे तो फाइनली हमारे पास सिंप्लीफाई करके जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी cos square x minus one by four का whole square minus seventeen by sixteen greater than equal to minus seventeen by sixteen lesser than equal to minus one by eight. Minus four से मल्टीप्लाई करेंगे, जो इनइक्वलिटी हो होगी वो चेंज हो जाएगी एंड हमारी जो फाइनल वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी minus four times of cos square x minus one by four whole square minus seventeen by sixteen greater than equal to one by two and less than equal to seventeen by four. यानी मैक्सिमम वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी सेवनटीन बाई फोर और जो मिनिमम वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी वन बाई टू। दोनों का जो डिफरेंस आ जाएगा that is fifteen by four, that is option B. Please like and subscribe and thank you.